हेलो गुड मॉर्निंग टू कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं सभी के अच्छे होंगे। तो आज की जो क्लास है, आज की जो वीडियो बनने वाला बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है। पूरी क्वेश्चन का मैं full analysis करके आया हूँ और यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेंगे और ये सारे क्वेश्चन का कहाँ से पूछा हुआ है, किस किताबों से आया हुआ है, वो सब चीज़ का यहाँ आप लोगों को लाइव प्रूफ दिखाऊंगा। लास्ट तक बने रहिएगा। पूरा चालीस के चालीस यानी फोर्टी फोर्टी आउट ऑफ फोर्टी आपका चालीस के चालीस जो क्वेश्चन है वो सारे क्वेश्चन में पूरी तरह से मैं बताऊंगा कि क्वेश्चन ये सारे क्वेश्चन कहाँ से आए हुए हैं और किस बुक पर आप फोकस करते हैं तो आप एक महीने के अंदर में ये पूरी चालीस के चालीस क्वेश्चन का तैयारी कर सकते हैं और एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। यकीन मानो कि ये यहाँ पर ऐसा नहीं है कि कुछ ऐसे दिखाएंगे कि कुछ गलत है, कुछ सही है, कुछ भी है। यहाँ सामने बुक बुक का प्रूफ लेकर आया हूँ और यहाँ तक मैं पेज बाय पेज बता दूंगा कि किस पेज में से कौन सी किताब में से पूछा गया सारे क्वेश्चन। तो लास्ट तक बने रहिएगा, बहुत सारे चीज़ क्लियर हो जाएगा। समझो कि आज से तुम लोग का geography का छुट्टी एकदम पूरा हो जाएगा। और मैं क्यों इतना दिन से सिक्स क्लास का, सेवन्थ क्लास का, एट क्लास का, नाइन्थ क्लास का, टेंथ क्लास का बेस क्यों तैयार कर रहा हूँ आप सभी का, लगातार मैं वीडियो डालते रहता हूँ। बहुत सारे बच्चों को कमेंट रहता है कि थोड़ा और स्पीड कीजिए, तो आप टेंशन नहीं लीजिए। बहुत मैं पहले से ही इसके analysis करके बैठा हुआ हूँ, किस तरह क्वेश्चन पूछे गए हैं एग्जामों में, कहाँ से आया हुआ है, सारे क्वेश्चन के एक एक करके मैं समझाऊंगा। आप खुद देखिए अपने सामने। जैसे यहाँ पर अगर आइएगा, यहाँ पर अगर क्वेश्चन देखते हैं, एक ही क्वेश्चन यहाँ पर देख लो, समझ खुद आ जाएगा, खुद आपको दिखेगा तो आपको लगेगा कि क्वेश्चन सही में कहाँ से क्वेश्चन पूछ रहा है, किस तरह क्वेश्चन पूछ रहा है। आप सभी जब एग्जाम में क्वेश्चन आया था सब कोई ताज्जुब हो गया था। जैसे यहाँ एक क्वेश्चन था, जैसे जैसे यहाँ पर एक क्वेश्चन दिख रहा होगा, गंगा के मध्यवर्ती मैदान में पाए जाने वाली चूना प्रधान जलोढ़ मृदा को कहा जाता है। बहुत सारे क्वेश्चन को बच्चे इसका आंसर खोजते रह गए थे कि भाट होगा, भुड़ होगा, रे होगा, क्या होगा। यहाँ देखो, यहाँ जस्ट इसका आंसर मिलेगा। यहाँ देखिए क्या लिखा हुआ है, यहाँ देखिएगा ध्यान से तो मिलेगा शुष्क क्षेत्रों में इन पट्टियों में, देखो वही है, पुरानी जलोढ़ मिट्टी के ही बारे में बात हो रहा है। शुष्क क्षेत्र में इस मिट्टी को लवणीय एवं क्षारीयता के निक्षेप भी मिलते हैं, जिसे इन्हें रे कहा जाता है। क्या कहा जाता है? रेह कहा जाता है। सामने दिख रहा है आंसर, इसे क्या कहा जाता है भैया? तो रेह कहा जाता है। उसी तरह पहला क्वेश्चन आइए शुरू से देखते हैं, बीच बीच से देखने से कोई फायदा नहीं है। आइए शुरू से दिखा रहा हूँ आपको। एक नंबर क्वेश्चन देखिए, यहाँ लिखा है बांग्लादेश में स्थित यमुना, पद्मा, मेघना दोआब की सागर तल से ऊंचाई कितनी है। तो बहुत सारे बच्चे को लग रहा था कि बीस से पचास होगा कि बीस से सौ होगा कि बीस से सत्तर होगा, क्या होगा, बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन था। यहाँ आइए इसका आंसर दिख जाएगा आपको। यहाँ पर सिंपल सिंपल सीधा सीधा देखिए, इसको और जूम कर देता हूँ ताकि आपको और क्लियर रूप से आपको दिखाई दे। देखिए सामने आपके स्क्रीन पर दिखाई देगा पूरी तरह से क्लियर रूप से। ये देखिए लिखा हुआ बांग्लादेश के डेल्टाई प्रदेश है जो विश्व का सबसे सबसे बड़ी डेल्टा है, जो गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा का मध्य स्थित है। और यहाँ नीचे आइएगा तो देखिएगा लिखा हुआ इस मैदानी प्रदेश में अधिकतम भाग की ऊंचाई समुद्र तल से 25 मीटर से भी कम है। 25 मीटर से भी क्या है, कम है। समझ आ गया इसका आंसर। यहाँ देखो इसमें कोई नहीं लिखा हुआ 25 मीटर से कम है, तो इस सब इनमें से इनमें से कोई नहीं होगा आंसर, समझ रहे ना। आगे चलो, आपके प्रूफ के साथ सामने दिखेगा पूरी तरह से, आप खुद उसको समझ जाइएगा कि कौन सा आंसर सही है, कौन सा आंसर गलती है और कहाँ से पूछ रहा है। लास्ट में बताऊंगा कि ये किन किन बुकों से आ रहा है और कौन सा एक दो बुक पर फोकस कर लीजिएगा तो पूरी geography आपकी क्लियर हो जाएगी। दूसरा क्वेश्चन देखो, भारत और श्रीलंका के मध्य न्यूनतम दूरी कितनी कितनी है। तो न्यूनतम दूरी बहुत सारे बच्चे इनमें से क्या होगा आंसर, आपसे भी कंफ्यूजन हो रहा था। यहाँ देखिए इसके आंसर कहाँ दिया हुआ था, यहाँ पर आइए, देखो यहाँ पर दो जगह इसका आंसर दिया हुआ है। एक जगह देखिए, भारत की मुख्य भूमि से स्थित धनुषकोडी, यानी भारत की मुख्य भूमि के नाम क्या है, धनुषकोडी, से श्रीलंका का तट मात्र 24 किलोमीटर दूर है। यानी सबसे न्यूनतम दूरी कितनी है, 24 किलोमीटर। एक और जगह इसका आंसर दिया हुआ था, इसी बुक में ही दिया हुआ था, है ना। यहाँ पर देखिए क्या इसका आंसर दिया हुआ है, यहाँ पर आंसर दिया हुआ है कि इस देश की, इस देश यहाँ ऊपर में दिया हुआ था कि भारत और यह देश, यानी किसके बारे में बात कर रहा था, श्रीलंका के। भारत और यह देश यानी श्रीलंका से लगभग बावन किलोमीटर की दूरी पर अवस्थित है। तो क्वेश्चन क्या पूछा था, देखो बावन भी दिया है और चौबीस भी दिया है। अब ये क्वेश्चन क्या पूछा हुआ था, क्वेश्चन पूछा था न्यूनतम दूरी। तो न्यूनतम दूरी का आंसर क्या है भैया, यहां पर आप सभी को दिखा न्यूनतम दूरी कितना, 24 किलोमीटर। कितना भैया, तो 24 किलोमीटर। समझ आ रहा है कि नहीं समझ आ रहा है? सारे क्वेश्चन का आंसर मिलेगा। इधर आइए, अगला आइए, यहाँ लिखा है भूटो भूटान की सर्वोच्च पर्वत श्रेणी है। भूटान की पर्वत श्रेणी कौन सी है, तो यहाँ ऑप्शन दिया था ए कुला कंगारी, पुनाका, चोलो लहार, ये सब बहुत सारे दिया था। बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन होता है क्या होगा। अब इसका आंसर देखो कहाँ से दिया होता है, देखो जस्ट यहाँ पर, यहाँ पर यहाँ लिखा हुआ है, जस्ट आपको देखिएगा ध्यान से, तो यहाँ लिखा हुआ है कि मैदान के उत्तर में निचले हिमालय पर्वत है जिसकी ऊंचाई पंद्रह सौ से लेकर तीन हज़ार मीटर के बीच स्थित है। इस पर्वतमाला के उत्तर में ग्रेट हिमालय है जिसकी भूटान में सर्वाधिक ऊंचाई सात हज़ार पाँच सौ चौहत्तर मीटर है। यानी सबसे ऊंची पर्वत का जो नाम है क्या है, ग्रेट हिमालय, जो कि ऑप्शन में दिया ही नहीं था। अब बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन हो गया तो नाम देख के कि क्या मारे क्या मारे। इसमें अजय है ना, पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार में स्थित गंगा के मध्यवर्ती मैदान का जलोढ़कों की औसत गहराई, औसत गहराई कितनी है भैया, तो औसत गहराई कितनी है, इसका आंसर आइए आपके सामने दिखाऊंगा। यहाँ देखो लिखा हुआ है कि समुद्र तल से इसकी औसत ऊंचाई 60 से लेकर 120 मीटर के मध्य है, हालांकि इसकी औसत गहराई 1000 से लेकर 1500 मीटर के मध्य है, समझ रहे ना, परंतु कहीं कहीं इसकी गहराई अधिक, अधिक गहराई भी पाई जाती है। तो कितना से कितना है, 1000 से लेकर 1500 मीटर के मध्य है, समझ रहे ना, पूरा टोटल उसी का आंसर है। स्वर्ण आज यहाँ पर देखिए गंगा के मध्यवर्ती मैदान में पाए जाने वाली चूना पत्थर जलोढ़ मृदा क्या कहते हैं, तो रे अभी जस्ट मैंने आपको दिखाई दिया हूँ, शुरुआत में ही दिखाया था इसका आंसर। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं रे लिखा हुआ है, है ना, है ना, आप सभी के सामने दिख रहा होगा ये रे लिखा हुआ है। अगला क्वेश्चन है, ये पूरी क्वेश्चन को मैं बताऊंगा, सामने पूरा क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। यहाँ देखिए, यहाँ मैं पेज भी लिखा हूँ, अगर आपको यकीन नहीं होगा, देखो हर एक क्वेश्चन का मैं पेज लिखा हूँ, बहुत सारे क्वेश्चन का पेज दिख रहा होगा, जिसमें नहीं दिख रहा होगा उसका भी मैं बता दूंगा, आप चाहे तो किसी भी क्वेश्चन के बारे में पूछ सकते हैं। यहाँ देखो लिखा हुआ tenth S C R T page number दो सौ चौदह, दो सौ चौदह खोल के देख लीजिए, नहीं मिलेगा तो हमसे पूछिएगा। बूढ़ी गंडक और कोसी दोआब के मुख्य कृषि फसलें हैं, तो बूढ़ी गंडक और कोसी के बीच में जो फसल उगाया जाता है वो कौन सी फसल है, आइए इसका आंसर दिखाते हैं। पेज नंबर क्या था, दो सौ चौदह था ना, ठीक है, यहाँ पर दो सौ पेज का मैं स्क्रीन स्क्रीनशॉट लेकर रखा हुआ हूँ। यहाँ देखिए, यहाँ पर आइए, सामने आइए, यहाँ क्या लिखा हुआ है, है ना, हमारे राज्य गन्ना के बारे में दे रहा है, गन्ना की खेती के लिए सबसे अनुकूल भौगोलिक परिस्थितियां विद्यमान है। नीचे ये तो लिखा हुआ है, है ना, इसकी प्रमुख, इसकी खेती प्रमुखता से होती है गंडक, बागमती, कमला, घाघरा नदिया के दोआब प्रमुख उत्पादक क्षेत्र है। अब आप सबको अगर पता रहता कि ये गंडक निकलती है, गंडक के बाद आती है बूढ़ी गंडक, उसके बाद से आती है बागमती, कमला, घग घघरा इधर ही रहती है, और उसके बाद यहाँ कोसी। तो इसके बीच का ही क्षेत्र पूछ रहा था, ये पूछ रहा था बूढ़ी गंडक और कोसी के, तो यही सब नदियाँ है बूढ़ी गंडक और बीच में। अगर आप पहले से जानते रहते तो आराम से पकड़ लेते कि किस फसल की बात कर रहा है, तो गन्ना की फसल की बात कर रहा है। देखो यहीं पर लिखा है दोआब प्रमुख क्षेत्र में ये खेती होती इसी बीच में, समझ ना। अगला चलो क्वेश्चन दिखाते हैं। ये बिहार के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत भाग वास्तविक वन विस्तृत है। अभी वन का पूछ रहा है कि बिहार में कितना परसेंटेज वन है, पाँच होगा, पाँच दशमलव दो नौ होगा कि पाँच दशमलव नौ दो होगा या पाँच दशमलव सात दो होगा, इनमें से कोई आंसर नहीं होगा। देखो कैसे, यहाँ देखो आंसर, यहाँ सामने सामने लिखा हुआ है, देखो यहाँ पर सीधे सीधे आप लोगों को दिख जाएगा। इसको और जूम करके दिखा रहा हूँ, देखो देखो आप सभी को अगर यकीन नहीं होगा तो इसको और जूम करके मैं आपको दिखाता हूँ, सामने आपके दिखेगा, पूरी तरह से दिखेगा। यहाँ देखिए, यहाँ देखो सामने लिखा हुआ है भौगोलिक क्षेत्र का मात्र सात प्रतिशत है। क्या भैया, तो वन का क्षेत्रफल फैला हुआ बिहार, देखो यह लिखा है ऊपर में बिहार राज्य मात्र है ना सात सौ चौंसठ दशमलव चौदह हेक्टेयर में वन क्षेत्र बचा है, जो भौगोलिक क्षेत्र का मात्र सात दशमलव एक प्रतिशत है, यानी कितना है सेवन दशमलव एक परसेंटेज मात्र है, जो कि ऑप्शन में नहीं था। यहाँ आइए, कोसी बांध परियोजना का अंगक नहीं है। अब इसमें बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन हुआ था कि भैया ये क्या होगा ऑप्शन। अब देखो पूरा का पूरा आंसर लिखा हुआ है किताब में, पूरी की पूरी हूबहू आंसर लिखा हुआ है। इसमें ये आंसर होगा कि ये आंसर होगा, ये आंसर होगा, बहुत सारे बच्चों का कंफ्यूजन हुआ था, ये आंसर, ये आंसर, ये आंसर तीनों होगा। कैसे देखो एकदम किताब में लिखा हुआ है। अभी समझ आएगा कि कोसी बांध परियोजना का अंग कह रहा है कि नहीं है, पूछ रहा था नहीं है, ये तीनों है एक्चुअली में, समझ रहे ना, इनमें से कोई नहीं आंसर होगा। देखो कैसे, यहाँ आओ कोसी बांध परियोजना के बारे में देखो, यहाँ आपके स्क्रीन पर ऊपर दिखेगा है ना कोसी नदी घाटी परियोजना, यहाँ पढ़ो पूरी तरह से पूरी, जब ये इसको पढ़िएगा पूरे तरह से तो आपको सामने सामने दिख जाएगा। मैं इसको बता देता हूँ मोटा मोटी है ना कहाँ का दिया है। पहले चरण में मार्ग परिवर्तन पर नियंत्रण, परिवर्तन नियंत्रण बिहार नेपाल सीमा में हनुमान नगर, आगे हनुमान नगर बैराज का निर्माण, बाढ़ नियंत्रण के लिए दोनों तट की ओर पूर्वी एवं पश्चिमी पश्चिमी नहर इसकी शाखाओं का निर्माण सम्मिलित किया गया, यानी पूरब साइड में भी और पश्चिमी साइड में और हनुमान नगर तीनों होगा, जो ऑप्शन में यहाँ दिया हुआ था। देखो हनुमान नगर, पश्चिमी, पूर्वी तीनों होगा, समझ ना, तो इनमें से आंसर होता है इनमें से कोई नहीं, समझ गया। आगे चलो अगला क्वेश्चन आइए, बिहार में रेशमी वस्त्र का बनाने का मुख्य केंद्र स्थित है। देखो आप कहिएगा कि ये क्वेश्चन तो बहुत ईजी है, बहुत सारे बच्चे तो बता देते हैं भागलपुर भागलपुर, बहुत सारे बच्चे रटे हुए जानते हैं, लेकिन मेरा ये बताने का मतलब नहीं है कि आपको याद है नहीं है। मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि किस किताब में से, कौन सी बुक में से ये क्वेश्चन बराबर आ रहे हैं, चाहे वो पहला एग्जाम हो टी वन वाला हुआ था, टी टू हुआ था और टी थ्री, इसमें कहाँ से क्वेश्चन आ रहा है मैं उसको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। ये टी थ्री अभी जस्ट जो कैंसिल हुआ था एग्जाम का, उसके कुछ सारे क्वेश्चन का analysis में करके दिखा रहा हूँ। आप बोलिएगा तो टी टू का भी दिखा दूंगा, उसका भी पूरा तरह से प्रूफ मेरे पास है कि किस किस बुक में से वो क्वेश्चन पूछा था, कौन से बुक पर ध्यान दीजिएगा तो पूरी बन जाएगा। यहाँ देखिए, है ना, इसका तो आंसर पता है, लेकिन ये किस किताब में है, तो SCERT यानी बिहार बोर्ड का दसवीं क्लास का उठाइएगा उठाइएगा दो सौ बयालीस नंबर पेज में। आइए यहाँ पर दो सौ बयालीस पेज नंबर आते हैं। यहाँ देखिए लिखा हुआ है, रेशम वस्त्र उद्योग सबसे अधिक विकास भागलपुर में हुआ। कहाँ हुआ भैया? तो भागलपुर में। दिख गया। आगे आइए, बिहार स्थित डालमिया के मुख्य उद्योग क्या है? तो डालमिया नगर में मुख्य उद्योग कौन कौन से है? आइए कौन से उद्योग डालमिया नगर में फेमस है, आइए इसका आंसर दिखाते हैं। यहाँ पर, यहाँ देखिए ऊपर में लिखा है सीमेंट उद्योग, यहाँ भी दिख रहा होगा सीमेंट उद्योग। नीचे ये दिखेगा सीमेंट उद्योग रोहतास, रोहतास जिला में डेहरी ओम सोन के पास डालमिया नगर में, सर ना, डालमिया नगर में क्या होता है, सीमेंट उद्योग के लिए फेमस है। दिख गया सीधे सीधे आंसर। आगे आइए, बिहार के हाजीपुर में रेलवे के कौन से क्षेत्र का मंडल मुख्यालय है? तो इस सबको मालूम है कि पूर्व मध्य रेलवे है, लेकिन किताब में कहाँ दिया हुआ था इसको मैं बता रहा हूँ। देखो यहाँ पर, यहाँ आओ, नीचे आओ, यहाँ देखो क्या लिखा हुआ है, हाजीपुर में 2002 में पूर्व मध्य रेलवे मुख्यालय स्थापित हो गया। अब बताओ, क्वेश्चन तो आप जानते हैं कि हाजीपुर पूर्व मध्य रेलवे हम लोग हाजीपुर है, लेकिन क्वेश्चन पूछ देता कि कब स्थापित हुआ, क्या ये कोई गारंटी है? क्वेश्चन नहीं पूछ सकता इस बार कि कब स्थापित हुआ 2002 में, नहीं पूछ सकता क्या ये 2002 में कब स्थापित हुआ, तो 2002 में क्या नहीं पूछ सकता भैया, जब इसी के आसपास से ही क्वेश्चन आएगा, इतनी गारंटी है, देख लेना। आगे आओ, यहाँ आओ, असम घाटी में ब्रह्मपुत्र नदी की लंबाई है, ई वाला क्वेश्चन में तो सब लेकिन पगला गया था लोग कि कितने भैया असम घाटी में यानी ब्रह्मपुत्र नदी जैसे प्रवेश करता है ये असम में तो कितना किलोमीटर, जैसे कैसे हम पढ़ाते हैं, पढ़ा बताए हुए हैं कि ये वाला जब गंगा नदी आती है तो बिहार में आती है तो बिहार में उसकी लंबाई है चार सौ पैंतालीस किलोमीटर। उसी तरह ब्रह्मपुत्र का मैं खुद भी पढ़ाया हुआ था बच्चों को, बहुत सारे बच्चों को, उसमें मैं बताया था कि असम वाला जो था ना साढ़े सात सौ, साढ़े सात सौ मीटर किलोमीटर की दूरी तय करता है। बहुत सारे बच्चों को यकीन नहीं हुआ था। देखिए इसका आंसर दिखा रहा हूँ, यहाँ पर देखिए, यहाँ देखिए सीधे सीधे पूछ रहा है, यहाँ देखिए, यहाँ लिखा आगे या पश्चिम की ओर साढ़े सात सौ किलोमीटर असम घाटी में बहती है। किसकी बात कर रही है? ब्रह्मपुत्र नदी की बात हो रहा है। अब असम घाटी में कितना बहता है तो साढ़े सात सौ किलोमीटर बहता है। आगे आइए और सारे क्वेश्चन बताऊंगा, सब एक एक क्वेश्चन को मैं बताऊंगा, एक भी क्वेश्चन नहीं छूटने वाला। इधर आइए, निम्नलिखित में से किसकी नेपाल के मध्य सामान्य सीमाएं हैं? अब नेपाल से कौन कौन सटा हुआ है इसके बारे में अगर जानना था तो बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि भैया ये तो हमको याद है मैप में से, मैप में याद हो नहीं हो उससे कोई मतलब नहीं, बुक में मैं दिखा रहा हूँ आपको, प्रूफ दिखा रहा हूँ। इधर आइए, आइए यहाँ पर, यहाँ कौन सा बुक लिखा हूँ देखो, नाइन्थ क्लास SCERT यानी बिहार बोर्ड के 96 नंबर पेज में, आप खोल के खुद देख लीजिएगा, आपको मिल जाएगा, नहीं मिलेगा तो हमसे बोलिएगा, ठीक है। यहाँ देखिए क्या लिखा हुआ है, नेपाल के पूरब में सिक्किम, पश्चिम में पूरब में सिक्किम एवं पश्चिम बंगाल, पश्चिम साइड में उत्तराखंड, दक्षिण साइड में बिहार एवं उत्तर प्रदेश। इतना मिल गया। अब ऑप्शन में आ जाए, क्या है? सिक्किम है, पश्चिम बंगाल है, उत्तराखंड है, बिहार है, उत्तर प्रदेश है। ऑप्शन में आओ, इधर देखो, यहाँ देखो मिला ऑप्शन, उत्तर प्रदेश था, उत्तराखंड था, बिहार था, सिक्किम था, पश्चिम बंगाल था कि नहीं? ये ऑप्शन होता है कि नहीं होगा? सीधा सीधा किताब में से, टोटल किताब में से क्वेश्चन पूछा हुआ। इधर आओ, और दिखाते हैं आप लोग को, यहाँ ये लिखा हुआ है कि पर्वत की, पर्वत की चोटियों के समूह की ऊंचाई घटते क्रम में नीचे दी गई है, निम्नलिखित में से कौन सा क्रम सही नहीं है। ध्यान दीजिए, कह रहा है कि सही नहीं है, यानी घटते क्रम में नहीं बताना है, ऐसे बताना है कि जो कोनो घटता हो बढ़ता हो, मतलब फेटा गया हो आपस में, उस क्रम मतलब। पहली बात है आपको पता रहता है कि कौन पर्वत सबसे ऊंचा, फर्स्ट नंबर पर कौन है। जैसे फर्स्ट नंबर में मान के चलो माउंट एवरेस्ट, फर्स्ट में माउंट एवरेस्ट, सेकंड नंबर में के टू, थर्ड नंबर में कंचनजंगा। तो अगर ये पता रहता तब ना आप उसको अरेंज कर पाते, देखते कि है कि नहीं है। अब आइए कहाँ से पता होगा, इधर आइए, सामने देखिए, यहाँ देखिए, यहाँ लिखा हुआ है कि आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस माउंट एवरेस्ट का, के टू का आठ हज़ार छः सौ ग्यारह, कंचनजंगा का आठ हज़ार पाँच सौ अंठावन, मैकालू का आठ हज़ार चार सौ इक्यासी। देखो सीधे चार को दिख गया आप लोग को लाइन से। अब आइए अगला देखिए, यहाँ पर, यहाँ देखो धौलागिरी आठ हज़ार एक सौ बहत्तर, और नंदा देवी आठ हज़ार एक सौ चौबीस, अन्नपूर्णा आठ सात हज़ार आठ सौ, उसके बाद से कामेत साठ हज़ार सात हज़ार सात सौ, नामचा बरुआ सात हज़ार सात सौ छप्पन, उसको गुरुला मंदवा सात हज़ार सात सौ अट्ठासी। ये सारे A A to Z line by line अगर याद रहता आप लोग को तो आराम से अरेंज कर सकते थे। ये देखो बुक में ही दिया हुआ है। इस बार देखो मैं लगाया हुआ हूँ ये वाला वी बी आई, देखना क्वेश्चन आएगा, क्योंकि मैं पिछली बार भी टिक लगाया था वी बी आई, बहुत सारे क्वेश्चन वो आया था, उसमें से कम से कम को लग रहा है कि आठ से नौ क्वेश्चन मेरा मतलब लगाया हुआ टिक में से लड़ गया था क्वेश्चन। बहुत सारे बच्चे उसमें जानते हैं जो एग्जाम दिए थे, बहुत सारे बच्चे आके बता भी रहे थे लगाया हुआ टिक लड़ गया था। ये पहले का ही लगाया हुआ हूँ, ये अभी नहीं, ये, ये नहीं कि अभी लगाया हूँ, ये पहले से ही लगा हुआ है, लेकिन इस बार एग्जाम में नहीं पूछा था, लेकिन अगली बार एग्जाम में आने की संभावना ज़्यादा है, देख लेना। यहाँ देखो निम्नलिखित में से कौन सी नदी है ना, कौन सी नदी दक्षिण के, दक्षिण गंगा के नाम से जानती है? तो बहुत सारे बच्चे जानते हैं कि गोदावरी है, ठीक है गोदावरी, लेकिन किताब में कहाँ दिया हुआ है, बुक में कहाँ दिया हुआ है? तो नाइन्थ क्लास के बुक में पेज नंबर थर्टी एट आइएगा तो सीधे सीधे आपको खड़े खड़े देखे मिल जाएगा। यहाँ पर गोदावरी नदी कहाँ भैया, तो दक्षिण की गंगा कहा जाती है या वृद्ध गंगा कहा जाती है। क्या कहा जाती है भैया? दक्षिणी गंगा और वृद्ध गंगा। ऑप्शन देखो बीपीएससी करता क्या है, ऑप्शन में क्या दे देगा, दक्षिण की गंगा, और नीचे दे देगा बी में वृद्ध गंगा, और उसके बाद लास्ट में दे देगा इनमें से एक से अधिक। तो दोनों याद रखिए, यही तो कंफ्यूजन फंसाने की कोशिश करता है बार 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 एग्जामों में, ठीक है। आगे आइए, इस बार आइए, आप देखिए यहाँ देखिए निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता मैंग्रोव वनों से संबंधित है। अब ये जो स्टेटमेंट लिखा था ना, तो बहुत सारे बच्चे स्टेटमेंट में कंफ्यूज आ गए थे, और देखो ये स्टेटमेंट जो लिखा है ना हु बहु किताब में यही चीज़ लिखा हुआ, आइए दिखा रहा हूँ आपको मैंग्रोव वन के बारे में। देखिए कहानी सुनिए, यहाँ पर मैंग्रोव वन की विशेषता देखिए, मैंग्रोव वन की क्या विशेषता है भैया, तो एक तो वनस्पति जो समुद्र के तटीय क्षेत्र में डेल्टाई एवं दलदल प्रदेशों में पाए जाते हैं। समुद्र का नमकीन जल एवं नदियों का मीठा जल दोनों मिल जाता है इसमें। महीन पंख और बालू द्वारा निर्मित दलदल का विशेष परिस्थितियों के तंत्र में जन्म देते हैं। सुंदरी नामक वृक्ष की बहुलता है, वृक्षों की जड़ों में पानी ऊपर तक निकली होती है, मतलब पूरा डूब जाता है, समझ ना। ऐसा लगता है जैसे मानो पंछियों की पंखों की पानी में धंसे हुए हैं, मतलब पूरी तरह से पानी में डूब जाता है। अब आओ यहाँ, यहीं से आप लोगों को मिल जाएगा आंसर। यहाँ पे आइए, यहाँ क्या लिखा था ऑप्शन में, ऑप्शन में देखो है ना, ऑप्शन में क्या क्या था ध्यान से देखो है ना। ऑप्शन छोड़ो, घने लंबे नहीं मिला है कोई दिक्कत नहीं, यहाँ आओ, यहाँ मिला है दलदल कीचड़ और खारा तटीय था, पौधे की जड़ें पानी के अंदर डूबी हुई थी, था ये दोनों था, तो कम से कम कह रहा है कि दो को मिल गया तो इनमें से एक से अधिक हो गया, ऑप्शन मिल गया कि नहीं मिल गया। आगे आइए, यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा बाघों का आरक्षित क्षेत्र नहीं है? पहली बात कि अगर आप जानते रहते कि बाघ का कौन सा आरक्षित क्षेत्र है तब न ढूंढते कि नहीं कौन सा है। अब कैसे जानेंगे कौन सा है, इसका भी दिया हुआ किताब में। इधर आओ, यहाँ देखो, यहाँ पर ध्यान से देखो, सब चीज़ मिलेगा यहाँ पर। उत्तरांचल में है जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान, पश्चिम बंगाल में सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान, मध्य प्रदेश में में बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, राजस्थान में सरिस्का, असम में है मानस बाघ, केरल में है पेरियार। ये सब बाघ का आरक्षित क्षेत्र है। अब इसमें से जितना नाम दिया है, आइए यहाँ पर दिखा रहे हैं। क्या आप लोगों को अभी जस्ट हम जो पढ़े हैं तो उसमें पश्चिम बंगाल का सुंदरबन नहीं मिला है? मिला है। बांधवगढ़ नहीं मिला है मध्य प्रदेश का, मिला है। उत्तराखंड का जिम कार्बेट नहीं मिला है? मिला है। तो क्या हो जाएगा, सब है तो ये क्वेश्चन पूछ रहा नहीं, तो क्या हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं होगा कि नहीं होगा? किताब में ही दिया हुआ था। आगे आ जाओ, है ना, आप धैर्य रखिए, वीडियो थोड़े से लेट हो, लंबा बनेगा, लेकिन एक एक क्वेश्चन का मैं एनालिसिस करके दिखाऊंगा। अगर वाकई में आपको तैयारी करते होंगे तो आपको हर एक क्वेश्चन का यहाँ जवाब मिल जाएगा, है ना। कैसे पढ़ना है उसके बारे में भी लास्ट में बताऊंगा, किस तरह पढ़ना सारी चीज़ बताऊंगा। यहाँ आइए, अब यहाँ देखिए, निम्नलिखित में से किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? सबको मालूम है कोसी को कहा जाता है बिहार का शोक, लेकिन किस किताब में दिया हुआ था, कहाँ दिया हुआ था? यहाँ देखो, कोसी को बिहार का शोक कहा जाता है, जिसके कारण छाड़न झील एवं दलदल एवं चियोर बनते हैं। अब जो है क्वेश्चन ये नहीं पूछेगा बिहार का शोक, पूछ रहा है पूछ रहा है ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, पूछ रहा है, हो सकता है कि कहेगा लोग फिर भी पूछेगा। अब पूछने की ज़्यादा संभावना है कि कोसी द्वारा चाहे क्वेश्चन पूछते कि छाड़न झील, दलदल, चेवर निम्न में से किन नदियों के कारण बनती है, तो कोसी नदी के कारण बनती है, याद रखना, ठीक है। आगे आ जाओ, अब देखो कृष्णा गोदावरी नदी विवाद किन राज्यों के बीच में है, तो यहाँ कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु किसके बीच में है, इसका भी दिया हुआ आंसर यहाँ ये सामने एकदम देखिए आप लोग मिल जाएगा। कृष्णा नदी जल विवाद आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और महाराष्ट्र के बीच में मध्य उन्नीस सौ सत्तावन से चलते आ रहा है, चलते आ रहा है कि नहीं आ रहा है? आगे आ जाओ, अरे हर एक क्वेश्चन का आंसर मिलेगा। यहाँ देखो, बिहार में निम्नलिखित में से कौन सा जिला अभ्रक भंडार उत्पादन के लिए माना जाता है? अब देखो ये क्वेश्चन का सीधे सीधे आंसर दिया हुआ था और इसको कितना बार मैं रटवाया था उसके बावजूद भी बहुत सारे बच्चे गलती हुआ। यहाँ देखो, यहाँ देखो कहाँ इसका आंसर दिया हुआ था, इसको मैं टिक भी लगाया हुआ था। यहाँ देखो पहले से ये सब, ये पहले से टिक लगा हुआ है, इधर आओ। आ देखो मैं पहले से ही भी, भी ऐसा नहीं है बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि अभी लिखा हूँ, ये बहुत पहले का है, ये पुराना बुक है, पुराने बुक में से मैं टिक लगाया हूँ, क्योंकि मैं खुद बच्चों को जब अपने कोचिंग क्लास में पढ़ाता हूँ तो मैं खुद उसको टिक लगा देता हूँ कि ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है, रट लीजिए, चाहे वो एग्जाम में आया ना आए उससे मतलब नहीं रहता। और ऐसा नहीं है कि जरूरी है कि एग्जाम में पता चल जाता है कि एग्जाम में आएगा कि नहीं आएगा, खुद से एक अंदाजा होता है कि क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। ध्यान से देखो क्या है। अबरख के बारे में आया था, अबरख देखो, अबरख देखो जस्ट वही वही हाईलाइट में किया था, अबरख नवादा जमुई बांका जिले में इसका भंडार है, है जम नवादा जमुई बांका। अब ऑप्शन में देखो कहाँ दिया था नवादा जमुई बांका में, एगो मिल गया जमुई हम लोग का, जमुई आंसर हो जाता है, होता कि नहीं होता? आगे चलो, आगे आ जाओ। यहाँ देखो भारत में, भारत में सन अठारह सौ अठारह सौ पचपन ईस्वी में प्रथम जूट उद्योग कहाँ स्थापित हुआ था?
सेम लाइन बाय लाइन इसका आंसर दिया हुआ है। कहाँ दिया हुआ, आगे आइए दिखा रहा हूँ मैं आप सभी को, एकदम दिखा रहा हूँ, एकदम आंसर मिलेगा, घबराने की बात नहीं है, आंसर दिखेगा। आइए दिखा रहा हूँ आप सभी को आंसर दिखा रहा हूँ। यहाँ देखिए, यहाँ एकदम लाइन बाय लाइन देखिए, जूट का पहला कारखाना सन अठारह सौ पचपन से कोलकाता के रिसरा दिख गया, रिसरा में, कोलकाता के निकट रिसरा में, रिसरा में है ना, रिसरा में है, कहाँ है, तो यहाँ देखो रिसरा दिया है, रिसरा में है, ठीक है, समझ रहे ना, रिसरा में दिख गया आप लोग का आंसर है कि नहीं, ये रिसरा, वही रिसरा को रिसरा इसे लिख दिया है, सामने सामने आप लोगों को दिख रहा होगा। आगे आइए, एक एक क्वेश्चन के बारे में बताऊंगा। रिसरा दिख गया आपको, हाँ ना, ये भी क्वेश्चन में बहुत सारे बच्चे कंफ्यूजन हो गया था। अब आगे आइए, यहाँ देखिए, आठ डिग्री चैनल भारत को किस देश से अलग करता है? श्रीलंका को करता है कि मालदीव करता है कि इंडोनेशिया करता है, इनमें से एक से अधिक। आइए आंसर इसका दिखा रहा हूँ, आपके सामने दिखा रहा हूँ। यहाँ देखिए, नौ डिग्री चैनल लक्षद्वीप मिनी का, आठ डिग्री चैनल मालदीव और मिनी का। मिनी का मतलब है भारत का हिस्सा है, लक्षद्वीप का हिस्सा है, और मालदीव अलग देश हो गया। तो भारत और मालदीव को अलग करता है कौन? आठ डिग्री चैनल। किसको अलग कर रहा है भैया? तो भारत और मालदीव को अलग कर रहा है। कर रहा है कि नहीं कर रहा? आगे आ जाइए, एक एक क्वेश्चन का आंसर मिलेगा, है ना, लास्ट लास्ट तक बने रहेगा, सबको बताऊंगा मैं, ऐसा ही नहीं कुछ भी नहीं छोड़ेंगे। देख लो यहाँ जब गंगा के ऊपरी मैदान के दक्षिणी सीमा रेखा का निर्धारण करती है, ये भी क्वेश्चन कंफ्यूज आ गया तो कौन निर्धारण करता है भाई? विंध्याचल करता है, यमुना करता है कि गंगा नदी करता है? आ जाइए यहाँ पर, एकदम आंसर आपको सामने मिल जाएगा। यहाँ देखो गंगा, ऊपरी गंगा मैदान दिया था क्वेश्चन में, यहाँ देखो कैसे कैसे दिया हुआ, सिंपल देखो, यह गंगा मैदान ऊपरी भाग है, है ना, गंगा मैदान का ऊपरी भाग है जो उत्तर में शिवालिक, पश्चिम में यमुना नदी, दक्षिण में प्रायद्वीपीय पठार और पूरब में 100 मीटर की समुच्चय रेखा द्वारा सीमांकित किया जाता है। मतलब इसकी सीमा बॉर्डर लाइन कहाँ का बना है? तो देखो कहाँ, उत्तर में शिवालिक, पश्चिम में यमुना नदी, दक्षिण में प्रायद्वीपीय पठार और उसके बाद पूरब साइड में समुच्चय रेखा द्वारा सीमांकित किया जाता है। अब इधर आओ, क्वेश्चन किस डायरेक्शन पूछ रहा था? क्वेश्चन पूछ रहा था दक्षिण सीमा रेखा, तो क्या होता? प्रायद्वीपीय पठार। क्या होता भैया? तो प्रायद्वीपीय पठार। ऑप्शन में दिया है, नहीं दिया है। आज ये प्रायद्वीपीय पठार। अगला आइए, एक एक क्वेश्चन का आंसर दिखाऊंगा, आ, आगे आइए, है ना। ये देखिए, चंबल नदी के अपवाह तंत्र का प्रकार है। चंबल नदी का पत्र, ई क्वेश्चन में तो लेकिन एकदम पगला गया था कि ई कहाँ दिया है यार, कह रहा था कहाँ दिया हुआ, अजीब कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछ रहा है। नहीं भाई, किताब में से एकदम लाइन बाय लाइन देखो, चंबल नदी के अपवाह तंत्र का प्रकार देखो, एकदम दिखाऊंगा कि लाइन से लिखा हुआ अध्यारोपित, देखो कहाँ लिखा हुआ है, चंबल नदी का अपवाह तंत्र हो गया। आ गया यहाँ जाओ, क्वेश्चन देखो, अब आंसर देखो, यहाँ देखो, चंबल एक अध्यारोपित नदी है, मिल गया आंसर, एकदम कड़े लाइन है, एकदम शुरुआती लाइन दिया है, चंबल एक अध्यारोपित नदी है। अब फिर से आ जाओ आंसर, क्या पूछ रहा था यहाँ, चंबल का अपवाह तंत्र क्या है? अध्यारोपित प्रवाह, अध्यारोपित है, है कि नहीं है? दिख गया। आगे आ जाओ, फिर से इस तरह जाओ। मानसून की उत्पत्ति का तापीय विचार विचारधारा के प्रतिपादन में समर्थक थे, तो इसका समर्थक कौन था भैया? तो पहले तापीय विचारधारा के बारे में आप पढ़े रहते, इधर आइए, यहाँ देखिए, ये तापीय विचारधारा का है, इसको मैं जब पढ़ाया था बहुत सारे बच्चों को, तो उसमें बताया था कि तापीय कंपनी किसने बताया था, तो हेली ने बताया था, सिर्फ हेली लिखवाया था, उसमें शॉर्टकट नाम लिखवाया था हेली। क्वेश्चन में देखो, क्वेश्चन में इसे मिलता जुलता नाम देखो, यहाँ देखो एडमंड हेली, मिल गया क्वेश्चन का आंसर। आगे आ जाओ, अगला क्वेश्चन दिखा रहा हूँ आपको। अब ये यहाँ से 2011 के जनसंख्या दिख गया, दो हज़ार ग्यारह के जनगणना वाला, जनगणना वाला तो ये तो कंफर्म था कि जनगणना वाला क्वेश्चन आता है। 2011 कैसे भी जनगणना वाला है ना, जनगणना का बहुत सारा पहले से ही मैं अलग एक वीडियो बनाया था है ना, जनगणना के बारे में कि तैयारी कराया था कि 2011 के जनगणना रिपोर्ट आप पूरा पढ़ लीजिएगा, कहाँ साक्षरता दर कम है कहाँ ज़्यादा है। ये तो नॉर्मल क्वेश्चन हो गया, बहुत सारे किताबों में मिल जाएगा, इसको ढूंढने की जरूरत नहीं, बहुत सारी जगह मिल जाएगा। आप नेट से भी चाहिए तो इसको देख के पढ़ सकते हैं, लेकिन बुक में भी दिया था, ऐसा नहीं है कि बुक में नहीं दिया था। यहाँ आ जाओ, मैं दिखा रहा हूँ आपको, एकदम चार्ट इसका बना हुआ था। दो हज़ार ग्यारह में क्या पूछ रहा है, जनसंख्या वृद्धि दर पूछ रहा है ना, आज दिखा रहा हूँ दो हज़ार ग्यारह जनसंख्या वृद्धि दर। इधर ये दो हज़ार ग्यारह के जनसंख्या के अनुसार सर्वाधिक आ, मतलब आ, क्या पूछ रहा है क्वेश्चन दूसरा, सर्वाधिक जनसंख्या किस राज्य में है, इसका भी क्वेश्चन का आंसर मैं दिखा रहा हूँ, सारे क्वेश्चन का आंसर दिखा रहा हूँ। यहाँ देखो सर्वाधिक जनसंख्या कहाँ, तो देखो सर्वाधिक जनसंख्या का उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, देखो यहाँ लिखा है भारत के लगभग आधी आबादी केवल पाँच राज्यों में ही निवास करती है, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश, यही पाँच में है जो पूरी आधी आबादी है, मतलब लाइनें से दे दिया। उत्तर प्रदेश एक नंबर में, महाराष्ट्र दो नंबर में, बिहार तीन नंबर, पश्चिम बंगाल चार नंबर में, आंध्र प्रदेश पाँच नंबर में, पूरा लाइनें से पाँच नंबर दे दिया। और वो जो क्वेश्चन था कि कितना वृद्धि दर हुआ है, यहाँ देखो वृद्धि दर मैं दिखा रहा हूँ, देखो यहाँ पर यहाँ लिखा हुआ है उन्नीस सौ इक्यानवे से दो हज़ार एक, और यहाँ लिखा दो हज़ार एक से दो हज़ार ग्यारह के बीच में, दो हज़ार एक से दो हज़ार ग्यारह के बीच में कितना है सत्रह दशमलव छः चार है, सत्रह दशमलव छः चार। आगे आ जाओ, आंसर क्या था है ना, यहाँ पूछ रहा था तो क्या है सत्रह दशमलव छः चार, मतलब कि साढ़े सत्रह परसेंट लगभग, लगभग कितना साढ़े सत्रह परसेंट है कि नहीं, साढ़े सत्रह परसेंट आंसर हो जाएगा। और वो पूछ रहा था कि जन जनसंख्या के हिसाब से सर्वाधिक कौन कौन, तो अभी जस्ट पर उत्तर प्रदेश एक नंबर में, उत्तर प्रदेश एक नंबर में, महाराष्ट्र दो नंबर में, बिहार तीन नंबर में, पश्चिम बंगाल चार नंबर में, और उसको आंध्र प्रदेश पाँच नंबर में था, है कि नहीं है। अभी जस्ट देख लो सारा क्वेश्चन के आंसर आप सभी के सामने दिख गया, टोटल क्वेश्चन का आंसर मैं बता दिया है ना। आप सभी को अगर सही में पूरा वीडियो यहाँ तक देखे होंगे तो पूरी क्वेश्चन आप समझ गए होंगे कि क्वेश्चन कहाँ से मतलब ये पूरे क्वेश्चन के आंसर की कहाँ से आ रहा है और किस तरह आ रहा है। अब रह गए क्वेश्चन यहाँ पूछेगा सब बहुत सारा बच्चा कि भाई साहब किस किस बुक को पढ़ना जरूरी है, कौन कौन सा बुक पढ़ना जरूरी है, कौन कौन सा बुक से पढ़े कि हो जाएगा। आप क्या कीजिए कि नाइन्थ क्लास और टेंथ क्लास इस पर ज़्यादा फोकस कीजिए। geography किसका, तो किसका geography, तो याद रखो एनसीईआरटी नहीं, एनसीईआरटी नहीं। बहुत सारे बच्चों को लग रहा है कि एनसीईआरटी बढ़िया, एनसीईआरटी बढ़िया। मैं मैं आप लोग को दिखा दूंगा लाइव, जब मैं मैं क्लास करा रहा हूँ ना, इसमें बहुत सारे वीडियो मैं डाल रहा हूँ। सिक्स क्लास का पूरा अपलोड कर चुका हूँ, सेवन्थ क्लास पूरा अपलोड कर चुका हूँ, एट्थ क्लास में बहुत सारे वीडियो डाल चुका हूँ, उसके एमसीक्यू भी हो रहा है, थ्योरी क्लास भी हो रहा है, नाइन्थ क्लास का भी एक दो तीन चैप्टर डाल चुका हूँ, है ना, टेंथ क्लास का भी जल्द मैं शुरू कर दूंगा, मतलब अब लगातार चलते रहेगा, ठीक है। आप मैं खुद बिहार बोर्ड के चला रहा हूँ, बिहार बोर्ड को मैं दिखाऊंगा और जब पढ़ाऊंगा उस समय भी बताऊंगा कि ये क्वेश्चन पूछा हुआ था। खुद मिलाकर देख लेना कि एनसीईआरटी में ज़्यादा क्वेश्चन है कि बिहार बोर्ड से ज़्यादा क्वेश्चन है, इतनी गारंटी है। एनसीईआरटी पढ़ो कोई दिक्कत नहीं, एनसीईआरटी पढ़ रहे हो कोई दिक्कत नहीं, आपको पढ़ना है नहीं पढ़ना है उससे कोई मतलब नहीं है। आप एससीईआरटी यानी बिहार बोर्ड नहीं छोड़ सकते हैं, गारंटी आप ले लीजिए। एससीईआरटी अगर छोड़ दीजिए, आप जाइए एग्जाम देख के देख लीजिए, एससीईआरटी यानी बिहार बोर्ड नहीं छोड़ सकते, बिहार बोर्ड छोड़ दीजिएगा बहुत सारे क्वेश्चन छूट जाएगा, एकदम हु इस बार तो बिहार का क्वेश्चन आठ दस क्वेश्चन था बिहार का, ठीक है। अब वो एनसीईआरटी में नहीं मिलता, एनसीईआरटी किताबों में बिहार के बारे में क्या पढ़ाएगा, क्या जरूरत उसको बिहार के बारे में पढ़ने। अगर एससीईआरटी बिहार बोर्ड का किताब पढ़ेगा तब ना उसको बिहार के बारे में मिलेगा। किसी भी अदर स्टेट का बुक पढ़ने से कोई फायदा नहीं है। आठ दस वो क्वेश्चन मिल जाएगा आपको, मैच कर जाएगा। दूसरे के मध्य प्रदेश का देख लीजिए, झारखंड का देखिए, किसी भी देखिए, कोई फायदा नहीं है। अपने बिहार की किताब पढ़ो। मैं कह रहा हूँ कि चालीस में से आपका पैंतीस क्वेश्चन आपको मिल जाएगा बिहार के एस सी बुक में से मिल जाएगा, गारंटी है ना। अरे भाई तीस प्लस तुमको किताब में से अगर मिल जा रहा है तो क्या कम है? चालीस में से तुमको सिर्फ यही सिर्फ नाइन टेंथ पढ़ लोगे तो तीस प्लस क्वेश्चन बन जाएगा। तुम जाके एग्जाम में चालीस में से तीस बना दीजिए तो कम आ रहा है आपका। चालीस में से एक सब्जेक्ट की बात कर रहा हूँ सिर्फ geography का। उसी तरह हिस्ट्री में भाई चालीस में तीस बना लीजिए, उसके बाद बाकी सब जो, जो साइंस है, करंट अफेयर है, वो सब मिला लीजिए, तो आपका तो ऐसे ही हंड्रेड पर पहुँच जाइएगा। कितना कट ऑफ जाएगा इसका, समझ रहे हैं ना। तो आप बात मानने की कोशिश कीजिए, एस सी आर टी पढ़िए। और मैं खुद क्लास चला रहा हूँ, बहुत सारे बच्चे देखो, बहुत सारे कम बच्चे हमारे वीडियो को देखते हैं, उससे हमको कोई मतलब नहीं। आठ देखे, दस देखे, पंद्रह देखे, बीस देखे, पचास बच्चे देखे, लेकिन जो देखे वो जेन्युइन इस बात को विश्वास करे कि मैं जो पढ़ा रहा हूँ वो आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। आप यकीन रखिए, आने वाले पंद्रह मई से पहले सारे सिलेबस को कंप्लीट कर दूंगा, इतना वादा जरूर है। अगर मेरी हेल्थ सही रहा, किसी भी तरह का समस्या नहीं हुआ, ऊपर वाला चाहा है ना, आप लोगों की आशीर्वाद रहा, दुआ रहा, आप लोग कुछ भी कोशिश करते रहिए कि हम पूरा वीडियो लगातार डालते रहें, तो कन्फर्म पंद्रह मई तक, पंद्रह मई तक सारा वीडियो अपलोड कर देंगे, हिस्ट्री का, geography का, अदर सब्जेक्ट्स भी धीरे धीरे उसके बाद आएगा, ठीक है। इसीलिए मैं एस सी आर टी पहले फोकस किया हूँ। बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे कि एन सी ई आर टी सर काहे नहीं पढ़ा रहे, एन सी ई आर टी की नहीं पढ़ा रहे। भाई मैं पहले से इसको ऑलरेडी analysis करके देखा था, आप लोग को यकीन नहीं हो रहा था, तो मजबूरन मुझसे ये इस, इस टॉपिक को लाना पड़ा कि आप खुद देख लीजिए कि कहाँ से क्वेश्चन आ रहा है। मेरे साथ आप अगर जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ सकते हैं। उम्मीद कर रहा हूं कि जितने भी वीडियो बना रहा हूँ वो आपके लिए फ़ायदेमंद होगा, और मैं खुद उसमें टिक लगा लगा कर रखा हूं कि कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। देखो इंसान है आदमी, एक आध टॉपिक छूट जाएगा, लेकिन इतनी गारंटी एकदम दे रहा हूं कि आप चालीस में से तीस का अगर तैयारी नहीं करा दिए तो आप पूछ लीजिएगा, आप कहीं से पढ़ लो, किधर से पढ़ लो, कोई मतलब नहीं हमको। आप देख लेना चालीस में से तीस की तैयारी आपको यहाँ हो जाएगा, एकदम गारंटेड हो जाएगा। जो बच्चे अंतिम तक जुड़े रहेंगे ना उसको देख लेना, मैं तैयारी करा कर रहूँगा और हो जाएगा, गारंटेड तैयारी होगा, है ना। चाहे geography हो, चाहे हिस्ट्री हो, चाहे अदर सब्जेक्ट हो, जिस जितने सब्जेक्ट को उस समय तक हो पाए उस सारे सब्जेक्ट में कॉन्फिडेंस से कर रहूँगा, बीच में अधूरा छोड़ने की काम नहीं है। इसीलिए मैं जो चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट उस पर ज़्यादा मैं फोकस कर रहा हूँ, उसको बता रहा हूँ, ठीक है। अब जो नाइन्थ और टेंथ का शुरू होने वाला है, नाइन्थ का तो शुरू हो ही गया है, टेंथ का जो शुरू होने वाला है उस पर एकदम पूरी तरह से कंसंट्रेट रहिएगा, ध्यान दीजिएगा। नाइन्थ का भी एकदम पूरा ध्यान दीजिएगा। उम्मीद कर रहा हूँ आज का वीडियो बहुत ही फायदेमंद हुआ होगा। हमको तो लग रहा है कि बहुत सारी चीज़ आप समझ गए होंगे। अगर वीडियो बेहतर लगा होगा, अच्छा लगा होगा तो कमेंट करके जरूर बताना। अगर इसका हिस्ट्री का भी analysis चाहिए तो कमेंट कीजिएगा, उसके बाद से पॉलिटिकल साइंस का चाहिए, साइंस का चाहिए, किसी भी सब्जेक्ट का चाहिए तो एक बार आप कमेंट कीजिएगा कि इस सब्जेक्ट का analysis करके बता दीजिए कि कहाँ कहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे, सबका बताऊंगा। टी आर ई टू का भी चाहिए तो उसका भी बता दूंगा, उसका भी दिखा दूंगा आप लोगों को प्रूफ कि किस किस किताबों से पूछा था, है ना। टी आर ई वन में से बहुत सारे क्वेश्चन अलग अलग थे, फिर भी वो बहुत सारे बुक में से आया था, उसमें से भी बहुत सारे फिफ्टी प्लस क्वेश्चन लड़ गए थे, है ना, उसको भी मैं दिखा दूंगा, है ना। कि अगर विश्वास है तो कोई दिक्कत नहीं, कंटिन्यू क्लास कर सकते हैं। नहीं विश्वास है तो कमेंट करके जो जिस भी तरह का क्वेश्चन पूछना होगा बेधड़क पूछिए, हर एक क्वेश्चन का जवाब देने के लिए मैं तैयार हूँ। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपके लिए फायदेमंद होगा। फिर किसी दूसरे क्लास में मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद, जय भारत।